अच्छा आप एक बात बताओ मुझे, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये बताओ जब पार्टिकल पॉइंट ए पर था, ठीक है, जब पार्टिकल कहां था, पॉइंट ए पर था, तब उसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में थी, ठीक। और हम ये बात जानते हैं कि जब पार्टिकल सर्कल पे चलेगा तो रेडियस हमेशा वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगी। तो समझना, ये रेडियस है, ये वेलोसिटी है, और ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो जब रेडियस ऐसी थी तो वेलोसिटी ऐसी थी। अब रेडियस कितना एंगल घूम गई, थीटा। तो जब रेडियस घूम गई एंगल थीटा, तो ये बताओ जब ये और ये एक दूसरे पर रिजिडली फिक्स है, ठीक है, तो जितना एंगल रेडियस घूमेगी उतना ही एंगल वेलोसिटी भी रोटेट हो जाएगी। यानी कि अगर थीटा एंगल रेडियस घूम गई है तो थीटा एंगल ही वेलोसिटी रोटेट हो गई होगी। तो आप ये बताओ, अगर मैं यहां पर इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी यहां ड्रॉ करूं तो बताओ ये क्या चीज है, ये इनिशियल वेलोसिटी है? नहीं नहीं, ये क्या है, ये इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है। आप चाहो तो यहां इनिशियल लिख सकते हो क्योंकि मैग्नीट्यूड तो चेंज हो नहीं रहा है, तो ये तो इनिशियल वेलोसिटी हो गई। अब ये बताओ रेडियस किस सेंस में रोटेट हो रही थी, सेंस क्लॉक या एंटी क्लॉक, ये क्या है, एंटी क्लॉक। तो अगर रेडियस रोटेट हो रही एंटी क्लॉक तो वेलोसिटी भी रोटेट होगी एंटी क्लॉक, ठीक है। तो हम यहां पर क्या बोलेंगे कि जो फाइनल वेलोसिटी मिलेगी वो ऐसे कुछ मिलेगी, ठीक है ना। मतलब अगर आप देखो यहां पर तो ये कुछ ऐसा होगा, तो ये हमारे पास क्या आ गई, फाइनल वेलोसिटी आ गई। समझना जरा, तो फाइनल वेलोसिटी इनिशियल से कितना रोटेट हो चुकी है, थीटा। मतलब कि अगर आप इसे बोलते हो कि ये फाइनल वेलोसिटी है जिसका मैग्नीट्यूड अभी भी v है, समझना, तो इनिशियल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड v, फाइनल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड v, जब दोनों v हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, डायरेक्शन तो चेंज हो गई ना। मतलब इनिशियल वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, फाइनल वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, तो डायरेक्शन चेंज हुई मतलब वेलोसिटी में चेंज हुआ। तो आप ये बताओ इनिशियल और फाइनल सेम है कि अलग-अलग है? अलग-अलग हैं। और अगर ये डिफरेंट है तो चेंज हुआ ना, उसी चेंज का मैग्नीट्यूड हमें निकालना है। अब आप मुझे ये बताओ, नहीं रिजल्टेंट नहीं फाइंड करना, यही तो गड़बड़ हो जाता है, समझना जरा यहां पर। तो एक बात बताओ, अगर मैं डेल्टा वी लिखता हूं तो डेल्टा वी क्या होगा, final velocity minus initial velocity, बोलो यही तो है ना, final velocity minus initial velocity. तो हमें दो वेक्टर का सम करना है कि दो वेक्टर का डिफरेंस लेना है? हाँ, दो वेक्टर का डिफरेंस लेना है। तो अब जरा आप समझो, आप मुझे बताओ इनिशियल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है, v, फाइनल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है, v। और बताओ अगर मैं आपसे पूछूं angle between initial velocity and final velocity, तो दोनों के बीच का एंगल कितना है, थीटा।
अब हम ये जानते हैं कि अगर हम दो वेक्टर सेम MAGNITUDE के लें, रिलेट करना वहां से, अगर हम दो वेक्टर सेम MAGNITUDE के लें तो उनका सम जो होता है उसका MAGNITUDE होता है two A cos theta by two, और जो उनका डिफरेंस होता है उसका MAGNITUDE होता है two A sine theta by two. तो यहां पर डिफरेंस वाली बात चल रही है, तो जो आपका यहां पर, अ, final velocity minus initial velocity आएगा, उसका जो MAGNITUDE आएगा वो क्या होगा, वहां फॉर्मूला लगेगा two A sine half angle. बोलो लगेगा कि नहीं? तो यहां पर आपने क्या लिखा, टू, बताओ किसी भी एक वेक्टर का MAGNITUDE v और यहां पर साइन और जो भी एंगल है उसका आधा। तो जो velocity में चेंज होगा ना, velocity में चेंज होगा उसका MAGNITUDE आपके पास आएगा two v sine theta by two. Clear हुआ कॉन्सेप्ट? और अगर आपसे कोई पूछे कि वेक्टर में कैसे रिप्रेजेंट करोगे, तो बड़ी सीधी सी बात है, चेंज क्या होता है, इनिशियल से फाइनल की ओर, उसी को तो चेंज कहते हैं। तो यहां पर अगर हम दिखाएं कि चेंज क्या होगा, तो इनिशियल से स्टार्ट होके फाइनल पे खत्म कर दो, इसी को आप बोलोगे कि ये velocity में चेंज हुआ है। इसको समझने के लिए काम और भी कर सकते हो। सोचो ये इनिशियल है और इनिशियल में अगर हम चेंज ऐड कर दें तो हमें फाइनल नहीं मिल जाना चाहिए भाई। इनिशियल में अगर हम चेंज ऐड कर दें तो हमें फाइनल मिल जाएगा, मतलब कि इसका जो MAGNITUDE निकल करके आ रहा है वो क्या है, two v sine theta by two. बात समझ में आई? तो अब दो तरह के क्वेश्चन है, जैसे भाई इसका आंसर तो सीधे सीधे जीरो लिख दो, क्यों? क्योंकि velocity का जो MAGNITUDE है वो तो चेंज हो ही नहीं रहा है, तो चेंज कितना हो गया, जीरो। और velocity में जो चेंज है उसका MAGNITUDE कितना आया, two v sine theta by two.